दोस्तों आज के episode में हम देखेंगे कि अरमान preesha को Kidnap कर लेता है और rudraksh और उसके बच्चों को मारने का plan बनाता है और रावण को ऐसी जगह लगाता है कि rudraksh जैसे ही तीर चलाता है तभी rudraksh और उसके बच्चों के ऊपर रावण का पुतला गिर जाए। फिर जैसे ही rudraksh तीर चलाता है और पुतला नीचे गिरने लगता है, लेकिन उतने में ही preesha को होश आ जाता है और वो rudraksh को आवाज़ लगाती हुई भागकर आती है और उन सबको वहां से हटा देती है। इसी तरह वो बच जाते हैं। अब आगे के episode में क्या होता है जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि अगली वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।